तो दोस्तो अगर आपका बजेट है 45,000 और आप चाहते हो एक लाफटॉप लेना है आपको अगर आपको प्रफेशनल लाफटॉप चाहिए तो यह सब बहुत अच्छी लाफटॉप से इसके अंदर अगर आपको हल्त के फूल का गेमिंग भी करना जाए तो वह भी कर तो लास तक वीडियो को जरूर देखना तो चलिए केक स्टार्ट करते है मेरा में सुम्भी सुवास आप देखे रफ्रेश अपडेट करने अच्छे लगदा है तो लाइक जरूर प्रेस करना दोस्तों के साथ जरूर शेयर करना नाई हो चानल पे तो नीची प्रेस करना साइट में जो घंटी है वह भी प्रेस करना तकि कोई रफ्रेश रिप्रिंग से मिस्ता दोस्तों यहां वीडियो को स्टार्ट करने से पहले कहें देना चाहता हूं कि यहां पे जो जो लाप्टॉस मैंने सेलेक किया है जाहता लाप्टॉस दोस्तों आई 3 की 10 के होगी कुछ है जो आई 5 की 10 जनरेशन के साथ भी अपलोगों देखने को मिलेगी कुछ ऐसे लाप्टॉस से जिसके अंदर आप लोग गेमिंग भी कर पाऊगे दोस्तों हाई रेवल की बात नहीं कर रहा हूं यह आपके लिए सारे लाप्टॉप को देख लेते हैं तो फ इसके अंदर आप लोगों देखने को मिलता है 8GB की रैम जो की एकस्पांडेबल नहीं है यहां पर अगर आप लोग SSD को आप्गेड करना चाहते हैं वह आप लोग कर पाऊगे बट वह आपको सर्वी सेंटर ले जाना होगा तो यह वाले लिए अप्ट विंडोस 10 के साथ आ या पर कोई आप लोगों बैकलीट कीबोर बगरा देखने को नहीं मिलती है दोस्तों और मेटल चैसिस के साथ है तो यह लापटाप बहुत ही अच्छी है इस प्राइस पॉइंट के आप लोगों आप लोग लेना चाहते हो यह भी लापटाप बाई कैसे तो वेबकेम आप बात करते हैं डिस्प्ले की तो 14 इंच की आप लोगो फूल एजडी दिस्प्ले देखने को मिलती है और डिस्प्ले क्वालिटी इसकी बहुत ही अच्छी है दोस्तों और इसकी वेट की बात करते तो बहुत ही लाइट वेट है तो आप इसको ऑफिस में करी करना चाहते हो तो आप लोग इसली कर पाऊगे अगर इंटरस्टेट हो इस लाफटॉप में तो आप लोग जाकर इसके और स्पेसिफिकेशन नीचे दिए को लिंक से चेक आउट कर सकते हो और लोग है जो एच्प की तरफ से लाफटॉप चाहते है और एच्प की तरफ से इंटल का कोई हैं चillonर यहां पर लोगों करने होगे यहां पर 20-가coat देखने को नहीं मलती जो की फुरदर एक्स्पांड करतों आप लोग olha इस चाही की वर शिल्ट्रच की बात करें तो बहुट यहां पर प्री इनस्ट्राब चाहते ह tornado की ले सकते हो ऐत आप लोगो फुल एजडी डिस्प्ले देखने को मिल जाती है तो डिस्प्ले की मामले में भी यह आप लोगो खराब पर्फॉमांस बिल्कुल नहीं देगा आप लोग इसके साथ बिल्कुल जा सकते हो तो यहां पर सिफ चार घंटी के आप लोगो बैटरी लाइब देखने क को मिल जाएगा यह भी चेक आउट आप लोग कर सकते हो अगला जो लाप आप लिस्ट में है वो है एसस की दुर्फज है एसस वीबोबुक 14x412DA वाले लाप टॉप के अगर बात करते हैं तो यहां पर आप लोगो देखने को मिलता है AMD की तरफ से AMD Ryzen 5 की 3500 जो की बहुत ही एक CPU है जिसके साथ आप लोगो देखने को लिए वेगाइट के ग्राफिक्स जो की बहुत ही अच्छा सावित होता है अगर आप लोग गेमिंग वगेरा करना चाहते हो तो गेमिंग भी यहां पर कर पा होगे GT5 वगेरा आप लोग इसली चला पाओगे मीडियम सेटिंग्स के अंदर तो यह बहुत ही कैपेबल प्रोसेसर है इसके अंदर आप लोग 1010P में वीडियो एडिटिंग वगेरा भी प्रीमियर प्रो के अंदर कर पाओगे बहुत ही अच्छा चार कोर से इसके अंदर तो आ अगर GPU demanding task आप करते हो तो Ryzen 5 3500U के साथ जाना सबसे ज्यादा बेटर option होता है तो VivoBook 14 के बात करता है राम की तो राम यहापे आप लोग 8GB की देखने को मिलते हैं यहापे catch है दोस्तो एक 4GB shouldered है और एक आप लोग को additional slot में 4GB देखने को मिलता है अगर आपको RAM अप्ग्रे Lata की HDD slot भी देखे तो यह बहुत ही अच्छी बात है जाब एडिशनली आप लोग HDD डाल सकते हो तो बहुत ही सही लगा मुझे साथ ही साथ यहाँ पर डिस्पली की बात करता है तो 14 इंच की आप लोग को देखने को मिलती है जो ठीक ठाक डिस्पले है दोस्तों इसकी वी बधियर की पड़ा की काड़ी जाते है तो ज हो सबस्पले नहीं जाते हैं व собственно काले तो करने की कंटार यहाँ पर लोग करते हो ऊक शेड़े हैं दक कंट्सली था कूश गंठे की से तो अगर इंट्रेस्टेड हो यह वाली लाप्टाप को भी चेक आउट कर सकते हो अगला जो लाप्टाप है वह है होनर की तरब से होनर मैजिक बॉक 15 यह वाले ही लाप्टाप जो है बहुत ही elegant looking laptop है बहुत ही slim बहुत ही lightweight laptop है जिसके अंदर आप लोगो देखने को मिलता है फास्ट चार्जिंग सपोर्ट वह भी टाइप सी की फास्ट चार्जिंग 65 वाट की तो यह इंप्रेसिव है इसके डिस्पले दूस्तों IPS डिस्पले है डिजाइनिंग के लिए बहुत ही अची है साधी साथ यहां पर बात करें इसकी प्रोसेसर में आप लोगो देखने को मिलता है राइजन 5 3500 जो की बहुत ही पावरफुल है सच्छाथ वेगाईट की ग्राफिक्स की करना आप यहां पर भी आप लोग कैज्वेल गेमिंग और स बहुत ही पावरफुल लाप्टॉप इसकी डिजाइन जो है ना बहुत ही एलिगेंट है यह पूरा जो है ना मेटल बॉड़ी है तो यहां पर आप लोग को बहुत ही अच्छा प्रीमियम फील देखने को मिलेगा तो इस वाए लाप्टॉप के स्टोडेज वगर की बात कर कर पाऊगे आपके फिंगर्पिंट को सेंस करेगा और डिरेक्ली है ओन हो जाएगा साथ सथी आप एक बहुत यूनिक फीचर दिया गया है कीबोर्ट के अंदर आप लोग को एक बटन दिया गया जहां पर पॉप आप क्यामरा आपकर देखने को मिलती है इस प्राइस पॉ पर खुद साफ कहा गया है कि अगर खुद खोलोगे तो वारेंटी वाइड हो सकता है आप केर पे ले जागे उससे जो है पूच्छा कर सकते हो और एक चीज में यहां पर को बैकलेट कीबोर्ड देखने को नहीं मिलती है इस लाप्टप के साथ अगर आपका बजेट है 45,000 के अंडर तो यह वाली लाप्टप प्रफेक्ट ऑप्शन है अगर आप लोग डिजाइनिंग में रह करते हो तो सबसे ज्यादा अच्छा ऑप्शन है जो कि आप लोग आप्ट बिलकुल कर सकते हो अगला जो लाप्टप लिसमें है वह ए एसर के तरब से एसर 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 एस यहां पर कोई भी आप लोगो SSD के स्लोट देखने को नहीं है चाहे तो आप लोग उस SSD को निकाल कर अंदर डाल सकते हो एक अलग वन टीवी तक SSD बत यहां पर कोई भी एडीशनल स्लोट नहीं है अगर डिस्पली की बात करें तो 15.6 इंच की आप लोगो देखने को मिलती है लेकिन यहां पर अगर बात करते हैं डिस्पली की तो कौन सा डिस्पली यूज किया गए यहां पर दोस्तों TFT LCD यूज किया गए यह चीजा आप लोग द्यान रखेगा लेकिन इसकी कलर रिप्रदक्शन उतनी खराब नहीं है बट अगर आप लोग और अच्छा जिन लोगों ने खलीदा इसको तो बहुत ही अच्छी वहां से रैस्पॉंस है अगर यह लाप्टाप चूज करना चाहता है तो चूज कर सकते हो अच्छी परफॉर्मेंस आप लोगों देखने को मिलें यहां पर कोई भी बैकलीट कीवर्ट होगा देखने को नह तो यह वाली लाप्टाप एक बार आप लोग चेक आउट जरूर करना लास्ट जो है एक एच्पी की तरफ से लाप्टाप है जो है एच्पी 15S जी आर ट्रिपल जीरो नाइन यू इसका मॉडल नंबर है और इस वाली लाप्टाप के अंदर भी आप लोगों देखने को मि अच्छा था तो यह वाली लाप्टाप मैंने सिलेक्ट किया क्या क्योंकि यह दोस्तों 45,000 के अंदर ही आप लोगो देखने को मिलता है तो यहां पर दोस्तों Windows 10 आप लोगो प्री इंस्टॉल मिल जाती है इस वाल लाप्टाप के स्क्रीन की बात के तो 15.66 की फुल देखने को मिल जाता है तो आपको कोई भी दिक्कत नहीं है कि अगर वीडियो कॉलिंग करना चाहते हो तो यह वाली लाप्टाप चेक आउट कर सकते हैं और एक लाप्टाप था दोस्तों 512GB के साथ वह मैं लिंक दे दूंगा नीचे आप लोग जाका चेक आउट करना है जो है कभी 42 रहता है कभी 45 रहता है कभी 49 हो जाता है तो अभी 49,000 दिखा रहा था तो आभी वीडियो बनाकते वक्त मैंने उसको इंक्लूड नहीं कहा लेकिन सेम स्प्रिश्विकिस्न है सिर्फ आपको वावे 512GB के SSD देखने को मिल दिया तो दोनों के तुनों लिंक में द जिल रहा है और यहां पर जो है अगर आपको लैटर बहुत अर्जेंट है तो आप लोग ले सकते हो और यहां पर अगर यह वीडियो को पसंद आया तो लाइक ज़रूर प्रेस करें दोस्तों के साथ ज़रूर शेयर जिसको चाहिए उसके साथ शेयर करो तो उसको भी मदब और अगर नीचे दियो यह लिंक कैसी तो कि मुझे थोरा सपोर्ड में साथ कुछ भी आप लग चाहरें नीचे दिए वह लिंक कर देंटां किसफेशार्य अगर नहीतार की सब्सक्रिब कर दें ना मिलतके अगर दें इंट्रस्टीं वीडियो साथ तब तक लिए सथे झाल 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 झाल